आप सभी का home science classes में स्वागत है। आ, हमारा video N T A NET NET home science का प्रैक्टिस सेट आपको कराया जा रहा है, जो ओल्ड पेपर्स हैं, ठीक है, उनका पूरा आपको कराया जा रहा है। अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा तो इससे पहले कई पार्ट्स हो चुके हैं, हमारा पूरा फिफ्टी क्वेश्चन हो चुका है। तो आज इस वीडियो में हम फिफ्टी वन से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सामुदायिक रेडियो स्टेशनों को संचालित करने के लिए अनुप्र अनुप्रति प्रदान की जाती है। तो इसके किसको इनमें ऑप्शन आपका दिया गया है, तो इनको जो सामुदायिक रेडियो स्टेशन है उनको संचालित करने के लिए ग्रांटेड कौन करता है? तो वो करता है हमारा सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा किया जाता है। ठीक है, इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है, तो ये कब मनाया जाता है? आप सभी को पता होना चाहिए, ये मनाया जाता है आठ सितंबर को। ठीक है, नेक्स्ट है P C P N D T act जो अधिनियम है को रोकने के लिए अधिनियमित किया जाता था, किया गया था, मतलब ये एक्ट जो है, ठीक है, तो पहले तो आप जान लीजिए ये एक्ट है क्या, इसका फुल फॉर्म क्या है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म है, ठीक है, pre conception and pre natal diagnostic techniques. ठीक है, तो इसका हिंदी मतलब हुआ, ठीक है, पूर्व गर्भ गर्भाधारण और पूर्व प्रसव निदान तकनीक। ठीक है, ये इसका पूरा फुल फॉर्म हुआ और इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में, नाइनटीन नाइनटी फोर में किया गया था। किसके लिए किया गया था? ये किया गया था लिंग चयनात्मक गर्भपात के लिए। लिंग का जो चयन पहले से करके उसके बाद गर्भपात कर दिया जाता था, लड़कियों को मार दिया जाता था, उसको रोकने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कार्यक्रम के पूर्व निर्धारित संकेतकों का संकेतकों पर आधारित परियोजना की प्रगति का मूल्यांकन करने के प्रक्रम को कहा जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है?
इसको कहा जाता है मॉनिटरिंग, अनुदीक्षण करना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी फाइव क्वेश्चन है, पी एल ए का संचालन करते समय मानचित्रण के माध्यम से निम्नलिखित विशिष्टताओं में से किसका अध्ययन किया जा सकता है? तो इसका प्राकृतिक संसाधन का जो पी एल ए है वो आपका रिसाइकल, जो प्लास्टिक है उसको रिसाइकल करने का काम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है, बी सी सी और पक्ष समर्थन के बीच सामान्य तत्व है। तो इसके कूट में आपको आंसर देना है। तो बी सी सी और पक्ष समर्थन के बीच जो समान तत्व है वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। फिफ्टी सिक्स का आपका है पहला, दोनों प्रत्यायन प्रविधि पर विश्वास करते हैं। दूसरा है इसमें सही, दोनों व्यवहार परिवर्तन लाने की मांग करते हैं। और जो तीसरा है, दोनों को कार्यनीति योजना की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये तीनों तत्व इसके अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिफ्टी सेवन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बाह्य प्रचार के लिए प्रयोग किया जा सकता है? तो बाह्य प्रचार मतलब जो आपका यहाँ पे इंग्लिश में देख लीजिए, आउटडोर पब्लिसिटी जो आप करते हैं, बाहरी प्रचार प्रसार करते हैं, उसका आपको पूछा गया है। तो इसके अंतर्गत कौन कौन सा आएगा आपका, आ, कौन सा क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी सेवन, ठीक है। तो इसका, इसके अंतर्गत आएगा आपका विज्ञापन पट, गुमटी और आएगा आपका प्रदर्शन। ये सब आप आउटडोर प्रचार प्रसार के लिए यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है फिफ्टी एट क्वेश्चन है हमारा, संचार प्रक्रिया हमेशा होती है। तो जो संचार प्रक्रिया हमेशा क्या होती है, सुव्यवस्थित होती है, सार्वभौमिक होती है और प्रक्रियात्मक होती है, ठीक है, प्रक्रियात्मक होती है, तीनों होती है संचार प्रक्रिया। फिफ्टी नाइन क्वेश्चन है हमारा, वास्तव में केवी के प्रमुख कार्य हैं, जो कृषि विज्ञान है उसके क्या कार्य हैं? तो उसके कार्य हैं, आ, हमारा क्वेश्चन नंबर है, आप यहाँ पर देख लो फिफ्टी नाइन है, के के वी के, ठीक है, के कृषि विज्ञान केंद्र। तो उसके क्या कार्य पूछा गया है? तो उसके कार्य ग्रामीण युवाओं के लिए व्यवस्थित प्रशिक्षण का आयोजन करना है, किसानों के लिए प्रशिक्षण का आयोजन करना है, और क्या है, नई खेती प्रौद्योगिकियों के लिए अनुसंधान का संचालन करना होता है कृषि विज्ञान केंद्र के लिए, ठीक है। ये तो समझ में आया आप लोगों को। नेक्स्ट हमारा साठ साठवां क्वेश्चन है, इसमें आपको मिलान करना है।
ठीक है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पे आपका सूची फर्स्ट में दिया गया जनसंचार के सिद्धांत और सूची सेकंड में दिया गया आपका सिद्धांतों की विशिष्ट विशेषताएं। तो जो संचार है, जनसंचार के जो सिद्धांत है उसकी विशेषता आपको बतानी है, उसको मैच करना आपको, ठीक है, सही मिलान करना है। तो पहला इसमें दिया गया है सत्तावादी सिद्धांत। जो सत्तावादी सिद्धांत है उसका आप यहाँ पे देख सकते हैं जो समस्त मीडिया सरकार के अभिकर्ता है, ठीक है। तो जो सत्ता है तो समस्त मीडिया सरकार के अभी अभी करता है, तो वो सारे कार्य आपको मीडिया बताती है। फिर नेक्स्ट है आपका स्वेच्छा वादी सिद्धांत। तो ये जो सिद्धांत है ये से इसकी जो विशेषता है वो है समस्त मीडिया स्वतंत्र है, ठीक है। फिर तीसरा सामाजिक उत्तरदायित्व सिद्धांत। तो इसका जो विशेषता है वह समस्त मीडिया उत्तरदायी है। नेक्स्ट हमारा विकास मीडिया सिद्धांत। इस सिद्धांत की क्या विशेषता है? इसकी विशेषता है समस्त मीडिया समाज के विकास में सहायता करती है। जो आजकल तो जो भी इसमें बताया जा रहा है वो आजकल तो सत्य है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है सिक्सटी वन क्वेश्चन हमारा, ये भी हमारा सही मिलान है, हमें सही मिलान करना है। हाँ, यहाँ पे देखिए तो सूची फर्स्ट में दिया गया है दत्त दत्तक गाही संवर्ग, और सेकंड में दिया जनसंख्या में आकलित विवरण। तो जो है नौ पूर्ववर्तक है, तो जनसंख्या में आकलित जो विवरण इसमें दिया गया है वो है टू पॉइंट फाइव प्रतिशत। आध दत्तक गाही इसका क्या प्रतिशत है जनसंख्या में? इसका है थर्टीन पॉइंट फाइव। प्रारंभिक वयस्कता इसका प्रतिशत है थ्री पॉइंट थ्री फोर प्रतिशत, ठीक है। पक्षपाती जो छात्र हैं उनका क्या प्रतिशत है? उनका है पॉइंट, सॉरी पॉइंट नहीं है, सिक्सटीन वन सिक्स प्रतिशत, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश में ज़्यादा आपको समझ में आएगा। इनोवेटर्स जो होते हैं उनका अर्ली अडॉप्टर्स, ठीक है, यहाँ पे आप यहाँ से भी देख सकते हैं। हिंदी में ज़्यादा आपको समझ में नहीं आया तो आप उधर भी इंग्लिश वाला भी क्वेश्चन आप एक बार देख लिया करें, ठीक है। अब आता हमारा सिक्सटी टू क्वेश्चन।
निम्नलिखित पदों को उद्देश्यों के ब्लूम वर्गीकरण विज्ञान के अनुसार जटिलता के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो हमें नीचे से ऊपर आपको व्यवस्थित करना है, ठीक है, सरल से कठिन की ओर। तो उनका जो सिद्धांत था उसमें सबसे पहला उनका आता है समझना, ये इनका पहला हो गया। दूसरा है लागू करना, ठीक है, पहले समझना फिर उसको लागू करना, ठीक है। उसके बाद आता है उनका विश्लेषण करना, तीसरा, ठीक है, इनका जटिल, जटिलता है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। फिर आता उनका मूल्यांकन करना, चौथा। जो पांचवा आता है उनका वो है रचना करना, ठीक है, पांचवा, ये आपका सही क्रम है। नेक्स्ट है सिक्सटी थ्री क्वेश्चन है हमारा, कार्यक्रम योजना के चरणों को अनुक्रमित श्रेणी में व्यवस्थित करना है। जो कार्यक्रम है उसको श्रेणी में आपको व्यवस्थित करना है, ठीक है। जो उसमें पहला आएगा तथ्यों का संग्रह करना, जब आप कार्यक्रम कर रहे हैं। उसके बाद आता है परिस्थितियों का विश्लेषण करना, ठीक है, आप परिस्थितियों का पहले पता तो लगाएंगे ना, विश्लेषण करेंगे कि क्या परिस्थिति वहाँ की। फिर आता है आपका समस्या की पहचान, जब आप उसमें विश्लेषण करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ की क्या-क्या समस्याएं हैं, ठीक है। फिर आता है आपका उद्देश्यों का निर्णय लेना, फिर आपका क्या उद्देश्य होना चाहिए उस पर निर्णय लेना। लास्ट में आता है कार्य की एक योजना विकसित करना, फिर आप कार्य बनाएंगे कि कैसे इन समस्याओं को दूर कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी फोर क्वेश्चन है, ये कथन अभिकथन वाला है, तर्क। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है। हाँ, यहाँ पे दिया गया अभिकथन, व्यवहार परिवर्तन हेतु कार्यनीति में संचार का प्रदान करना अवश्य सम्मिलित होना चाहिए, जो व्यक्तियों को निर्णय लेने के लिए नियंत्रण क्रियाशील कर सकता है, ठीक है, संचार होगा, ठीक है, तो इसमें आप सही क्रियाशील यूज़ करके आप उनका समाधान कर सकते हैं। जो उसका तर्क दिया गया है, आंतरिक और बाह्य कारक कार्रवाई के संकेत संकेत के रूप में काम कर सकते हैं। तो अभिकथन और, और जो उसका तार, जो तर्क दिया गया है, ठीक है, दोनों सही है और तर्क भी दोनों मैच खाता है, तो दोनों ही सही है, तर्क भी अभिकथन भी, जिसका ऑप्शन होगा ए। हमारा क्वेश्चन है सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक अनुसंधान की विशेषता नहीं है? इसमें नहीं पूछा है तो जो विशेषता है इनमें से जो है अनुमान मात्र, ये विशेषता इसकी नहीं है, बाकी ये सारी विशेषताएं इसकी है। तो विशेषता भी आप लोग याद रखिएगा, तभी आप क्वेश्चन इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से विशुद्ध शोध समस्या को पहचाने। तो जो विशुद्ध, जो गलत शोध समस्या है उसको आपको पहचानना है। तो इसमें ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, किशोरियों के व्यावसायिक हित, दूसरा है ग्रामीण महिलाओं के सशक्तिकरण में आई सी टी की भूमिका, तीसरा है सौर कुकर के प्रयोग में समय और ऊर्जा के उपयोग का आकलन, चौथा है ग्रामीण महिलाओं की उद्यमी गतिविधियाँ। तो इसमें पूछा है विशुद्ध शोध समस्या की पहचान कीजिए। तो जो आप खुद देखिए इसमें कौन सा ऐसा है जो शोध के लिए सही नहीं है। पहला, किशोरियों की व्यावसायिक हित, ये बिल्कुल सही है, इसमें आप शोध कर सकते हैं। दूसरा है ग्रामीण महिलाओं के सशक्ति में आई सी टी की भूमिका, ये भी सही है। और यहाँ पे चौथा वाला भी क्वेश्चन देखिए, ग्रामीण महिलाओं की उद्यमी गतिविधियाँ, तो ये भी सही है। जो ये तीसरा है ये गलत है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करके लाइक करें और कमेंट करके बताया करें कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है। Thank you for watching.